9th Flat English Reader Today's our topic is Beautiful Blue Planet सुन्दर नीले कलर का हमारा प्लानेट Looking down at you नीचे से तुमको देखने पर Planet Earth, Planet Earth को बोल रहे हैं तुमको नीचे से देखने पर I remember you as a beautiful blue तुम बहुत सुन्दर ब्लू कलर के Blue means नीले कलर के दिखाई देते हो Now your oceans are black with oil लेकिन अब तो तुम्हारे oceans means होता है महासागर महासागर पूरे black color के हो गए है मतलब काले हो गए है with oil, oil के कारण oil means होता है तेल के कारण पूरे काले हो गए है Look closely, पास से देखो You know it is true बिल्कुल सही है तुम जान जाओगे कि ये बिल्कुल सही बात है Your rain forest are all gone now अब तुम्हारा जो बारिश होती थी पहले forest में जंगलों में वो सब जा चुका है अब वो दिन गए And your ground is sickly brown और तुम्हारा जो ground है जमीन है, भूमी जो है वो पूरा अब डल हो गया है Sickly means dull color का हो गया Brown color का, भूरे रंग का पूरा ground है कोई पानी नहीं है यहाँ पर What in the world have they done to you? ये सब दुन्या कैसी हो गई? क्या कर डाला तुमने? Pretty planet in the ground Pretty सुन्दर planet था Round color का shape था लेकिन अब कैसा हो गया है? Your white clouds Once held fresh water पहले तुम्हारे जो बादल थे वो बिक्दम white color के होते थे और fresh water वहाँ से गिरता था Now they are filled with acid rain और अब तो वो पूरी acid rain से भर गया है अब fresh water नहीं आता उपर से Acid rain होता है Amal की वर्षा होती है Acid means होता है Amal, rain means होता है वर्षा तो अमलकी वर्षा होती है Your plants are barren With erosion अब तुम्हारी जितनी भी जमीने है भूमी है उसा बेरन हो गई है Barren means होता है Benjar Erosion means होता है जो मिर्दा इस पर मिट्टी जो क्या होती है खराब हो जाती है पूरी तो पूरी तुम्हारी मिट्टी खराब हो गई है They were once overflowing with grain एक समय था जब तुम्हारी भूमी जो है एक grain से भरी होती थी Grain means होता है अनाज यहाँ पर खूब अनाज हुआ करता था When did your clouds turn such deathly grey और अब जो है वो पूरा grey color का तुम्हारा cloud हो गया है बादल का color भी दूसरा हो गया है Your air is impossible to breathe तुम्हारे जो air है है ना मतलब हवा है Why you जो है Air means होता है हवा वहाँ तो अब breathe लेना Breathe means होता है सास लेना सास लेना भी impossible हो गया Impossible means असंभव अब यहाँ पर सास लेना भी मुश्किल हो गया है Did not your stewards even notice क्या तुमने कभी notice नहीं किया है Before they started to gasp and wheeze Could the powers that be not save you क्या तुम लोगोंने अपने इस प्लानेट का की रक्षा नहीं की है From such dismal end You were so right in killing them off तुम बिल्कुल सहीं बोल रहे हो Now you can begin again अब तुमको फिर से शुरुआत करनी होगी Will your next caretakers be smarter और तुम्हारी रक्षा करने वाले तुम्हारा care करने वाले अब पहले से जादा स्मार्ट हो गये हैं उनको चालाग बनना पड़ेगा अपनी प्रित्वी को बचाने के लिए अपने प्लानेट को बचाने के लिए and take better care of you और बहुत अच्छे से अपने प्लानेट की का सुरक्षा करना पड़ेगा उसका care करना पड़ेगा I pray they learn to be protectors मैं प्रातना करता हूँ कि उन लोग बहुत अच्छे से सीख जाएं कि वो अपने प्रित्वी की रक्षा कर सकें protectors means होता है रक्षा करना we miss your beautiful beautiful blue हम तुमारे उस beautiful blue color को सुन्दर निली रंग को याद करते हैं ये है हमारा beautiful blue planet का चित्र और ये है लोग जो देख रहे हैं कि अब क्या परिवर्तन हुआ है ये तो हमारा यहाँ पर ये वाला lesson chapter जो है complete हुआ beautiful blue planet I hope कि आप सबको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कुछ नहीं आया है तो आप पूछ सकते हैं comment में मैं आपको सबका answer दूंगी thank you my dear students